आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, welcome to this video of Doubtnut. यहाँ हमें क्वेश्चन दिया हुआ है, name the term used to express efficiency of fuel. हम लोग एफिशिएंसी ऑफ फ्यूल को एक्सप्रेस करने के लिए कौन सा टर्म यूज करते हैं, ठीक है। तो उस टर्म को हम लोग क्या बोलते हैं, कैलोरीफिक वैल्यू, ठीक है। कैलोरीफिक वैल्यू, कैलोरीफिक वैल्यू से हम लोग एफिशिएंसी ऑफ फ्यूल को एक्सप्रेस करते हैं, राइट, कैलोरीफिक वैल्यू से, ठीक है। तो कैलोरीफिक वैल्यू बेसिकली क्या होता है, अब हम लोग ये समझते हैं। तो ये होता है heat energy produced per kilogram, per kilogram of fuel in presence of oxygen. Oxygen के प्रेजेंस में जो फ्यूल जितना अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी देगा उसका कैलोरीफिक वैल्यू उतना ही ज़्यादा होगा। और ये हम लोग हीट एनर्जी पर किलोग्राम मेजर करते हैं, मीन्स एक किलोग्राम फ्यूल मेरा कितना ज़्यादा हीट एनर्जी दे रहा है, राइट। अब जैसे कि अगर हम, हम लोग बात करें एफिशिएंसी ऑफ फ्यूल हमें मेजर करना है, राइट। अब हमें कोई फ्यूल है जो एक किलोग्राम में मेरे को पाँच हज़ार किलो जूल एनर्जी दे रहा है, ठीक है। दूसरा फ्यूल है मेरे को एक किलोग्राम में दस हज़ार किलो जूल एनर्जी दे रहा है, राइट। तो कौन सा एफिशिएंट हुआ, जो दस हज़ार एनर्जी दे रहा है, कम अमाउंट में मेरे को ज़्यादा एनर्जी मिल रही है, ठीक है। तो ऐसे हम लोग एफिशिएंसी को डिफाइन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ कैलोरीफिक वैल्यू का, तो डीजल का कैलोरीफिक वैल्यू कितना होता है, forty five thousand kilo joule per kilogram, right. इसका यूनिट होता है कैलोरीफिक वैल्यू का किलो जूल, और पर केजी मेजर करें तो पर किलोग्राम, राइट, ठीक है। हीट एनर्जी पर किलोग्राम मेजर कर रहे हैं तो हीट एनर्जी का यूनिट किलो जूल और पर किलोग्राम, राइट। तो डीजल का फोर्टी फाइव थाउजेंड। वहीं अगर मैं यहाँ पे बात करूँ हाइड्रोजन गैस का, हाइड्रोजन गैस, तो हाइड्रोजन गैस का कैलोरीफिक वैल्यू कितना हो जाता है, one five kilo joule per kilogram, means डेढ़ लाख किलो जूल पर किलोग्राम, वन फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। ये कलर तो हाइड्रोजन गैस ज़्यादा एफिशिएंट हो गया बिकॉज इसका कैलोरीफिक वैल्यू एक के जी में ये डेढ़ लाख किलो जूल एनर्जी दे रहा है और ये डीजल एक के जी में मेरे को फोर्टी फाइव थाउजेंड ही दे रहा है, राइट। तो ये ज़्यादा एफिशिएंट हो गया। तो ऐसे हम लोग एफिशिएंसी ऑफ फ्यूल को मेजर करते हैं, राइट, ठीक है। तो उस टर्म का नाम क्या हो गया फाइनल आंसर में मेरा, कैलोरीफिक वैल्यू, ठीक है। कैलोरीफिक वैल्यू से हम लोग मेजर करते हैं कि कितना एफिशिएंट मेरा जो फ्यूल है, right. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।